मणिपुर हिंसा को लेकर विपक्ष ने सड़क से लेकर सदन तक हंगामा किया है। मानसून सत्र की कार्यवाही को छह दिन पूरे हो चुके हैं, लेकिन हर रोज ये कार्यवाही हंगामे की भेंट चढ़ रही है। बुधवार को कांग्रेस और बीआरएस की तरफ से इसी मामले को लेकर मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया। कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने लोकसभा में सेक्रेटरी जनरल के कार्यालय में नो कॉन्फिडेंस मोशन का नोटिस दिया। इसके अलावा तेलंगाना की सत्ताधारी पार्टी बीआरएस ने भी अलग से अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दिया। अगर देखा जाए तो संसद में संख्या बल के हिसाब से अभी मोदी सरकार काफी मजबूत नजर आ रही है। इसके बावजूद विपक्ष की तरफ से अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है। सवाल उठ रहा है कि आखिर संसद में संख्या बल कम होने के बावजूद विपक्ष की तरफ से यह अविश्वास प्रस्ताव क्यों लाया जा रहा है, इसके क्या सियासी मायने हैं? पहले संसद में विपक्ष और सरकार के समर्थन में संख्या बल को जान लीजिए। भाजपा की अगुवाई वाली एनडीए सरकार के पास अभी लोकसभा में 330 से ज्यादा सांसदों का समर्थन है। अकेले भाजपा के 301 सांसद हैं। वहीं विपक्षी खेमे यानी इंडिया गठबंधन के पास लोकसभा में 142 और राज्यसभा में छियानवे सांसद हैं। अगर संख्या बल के हिसाब से देखें तो दोनों ही सदनों में सत्ता पक्ष मजबूत है। ऐसे में एक बड़ा सवाल सामने आता है, तो आखिर विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव क्यों लेकर आया है? इसका एक जवाब भी सामने आता है। विपक्ष अभी किसी भी सूरत में चर्चा के केंद्र बिंदु पर बने रहना चाहता है। सरकार को हावी होने का विपक्ष कोई भी मौका नहीं देना चाहता। विपक्ष लगातार ये मांग कर रहा है कि मणिपुर मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही सदन में बयान दे। वहीं सरकार ने कहा है कि गृह मंत्री अमित शाह मणिपुर यानी इस मसले पर बयान देंगी। ऐसे में अविश्वास प्रस्ताव एक ऐसा तरीका है जिसके जरिए विपक्ष पीएम मोदी को संसद में बुलाने की कोशिश कर रहा है। कुल मिलाकर सारे विपक्षी दल पीएम मोदी को ही घेरना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ यदि बात की जाए तो अभी पूरी एनडीए के लिए सिर्फ एक चेहरा है और वो है पीएम मोदी का। ऐसे में भाजपा भी नहीं चाहती है कि किसी भी तरह से पीएम मोदी इस तरह के विवादों में फंसे। इसलिए सदन की कार्यवाही शुरू होने से पहले ही पीएम मोदी ने मीडिया के सामने मणिपुर कांड की निंदा की और सख्त कार्यवाही की बात की थी। ऐसे में एक बड़ा सवाल और है कि अगर पीएम मोदी बयान दे भी देते हैं तो क्या सदन में कार्यवाही सुचारू रूप से चल पाएगी या फिर विपक्ष की तरफ से मात्र हंगामा किया जाएगा? टैक्स पेयर्स की तरफ से टैक्स पे करने के बाद सदन की कार्यवाही होती है। ऐसे में क्या जनता के दिए एक एक पैसे का मोल विपक्ष की तरफ से रखा जाएगा या फिर मात्र हंगामे के लिए पीएम मोदी के बयान की मांग की जा रही है? कल जब अविश्वास प्रस्ताव मंजूर कर लिया गया उसके बाद अभी तक ये माना जा रहा है कि अगले हफ्ते इस प्रस्ताव पर चर्चा होगी और मणिपुर कांड पर भी कोई बड़ा बयान देखने को मिल सकता है।
एक और बड़ा सवाल जो सामने आता है कि आखिर कैसे लाया जाता है अविश्वास प्रस्ताव। सदन में अविश्वास प्रस्ताव लाने का भी एक नियम है। इसे नियम एक सौ अट्ठानवे के तहत loksabha में पेश किया जाता है। इस अविश्वास प्रस्ताव को संसद में पेश करने के लिए करीब 50 सांसदों की जरूरत होती है। अगर संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग के दौरान इक्यावन प्रतिशत से ज्यादा सांसदों ने इसके पक्ष में मतदान कर दिया तो सरकार मुश्किल में पड़ जाती है और ऐसी स्थिति में सरकार को बहुमत साबित करना होता है। इस दौरान विपक्षी दलों के कुछ बड़े बयान भी देखने को मिले हैं, जिसमें से सबसे पहले कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि पीएम मोदी मणिपुर पर सदन के बाहर तो बात कर रहे हैं, लेकिन सदन के अंदर नहीं बोलते। विपक्ष ने मणिपुर पर बार-बार सरकार का ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की, लेकिन ये विफल रही। ऐसे में अब अविश्वास प्रस्ताव ही एक सही तरीका था। इससे पहले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी ये कहा था कि पहले अमित शाह इस पूरे बयान पर पलटते हुए नजर आते हैं और उसके बाद यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस बयान पर वार किया गया जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने I dot N dot I dot D dot I dot A पर यानी इंडिया जो एक अलायंस है उस पर बात करते हुए कहा था कि ये नाम ईस्ट इंडिया कंपनी जैसा सुनाई पड़ता है। और बाद में अमित शाह ने पत्र लिखकर मल्लिकार्जुन खड़गे से यह कहा था कि हम मणिपुर कांड पर चर्चा के लिए तैयार हैं। मल्लिकार्जुन खड़े खड़गे इस पर वार कर चुके थे कि सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नाम की बेइज्जती करते हैं और शाम को अपनी संवेदनाएं अमित शाह प्रकट करते हैं। ये दोहरा रूप bjp का है। इसके बाद राजद सांसद मनोज झा ने कहा कि हम जानते हैं कि संख्या बल हमारे पक्ष में नहीं है, लेकिन लोकतंत्र सिर्फ संख्याओं के बारे में नहीं है। मणिपुर जल रहा है और लोग पीएम की बोलने का इंतजार कर रहे हैं। शायद अविश्वास प्रस्ताव के बहाने उन्हें कुछ बोलने पर मजबूर किया जा सके, यही सबसे बड़ी उपलब्धि होगी। यानी विपक्ष का यह कहना है कि वो सिर्फ चाहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस पूरे मुद्दे पर चर्चा करें, लेकिन क्या चर्चा सुचारू रूप से होगी, ये एक बड़ा सवाल है। इसके साथ साथ पूरे मामले पर सत्ता पक्ष की तरफ से भी बयानबाजी की गई है। सरकार की तरफ से संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि लोगों को पीएम मोदी और भाजपा पर भरोसा है। वो विपक्ष यानी पिछले कार्यकाल में भी अविश्वास प्रस्ताव लाए थे। इस देश की जनता ने उन्हें यानी विपक्ष को सबक सिखाया है। इसके साथ साथ केंद्रीय मंत्री अर्जुन मेघवाल ने कहा कि अविश्वास प्रस्ताव आने दीजिए, सरकार हर कदम के लिए तैयार है। हम मणिपुर पर चर्चा चाहते हैं। सत्र शुरू होने से पहले वो चाहते थे चर्चा। जब हम सहमत हुए तो उन्होंने नियमों का मुद्दा उठाया। जब हम नियमों पर सहमत हुए तो वो नया मुद्दा लेकर आए कि पीएम आए और चर्चा शुरू करें। मुझे लगता है कि ये सभी बहाने हैं। यानी सत्ता पक्ष का ये कहना कि विपक्ष मात्र बहाने से पीएम मोदी को चर्चा के लिए बुलाना चाहता है। अब सवाल ये है, क्या विपक्ष का यह अंदेशा कि सिर्फ पीएम मोदी को घेरने की एक कोशिश की जा रही है और विपक्ष का यह कहना कि वो मजबूर करना चाहते हैं कि पीएम मोदी कोई बयान दे?
ऐसे में दो चीजें जो बिल्कुल साफ नजर आ रही हैं कि शायद विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खुद सामने से प्रत्यक्ष घेरना चाहता है और दूसरी तरफ यह बताना चाहता है कि कितनी मजबूती नए बने विपक्षी दल के इंडिया में है। तमाम बड़े अपडेट्स के साथ Nationspeaks हाजिर होता रहेगा। Nationspeaks के यूट्यूब पेज को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।